अब हम आपको वह उपाय बताते हैं, जिसमें मात्र दो बूद शहद के दम पर आप अपने घर में सुमती पैदा कर सकते हैं, क्या उपाय है, बहुत पहरा सा उपाय, एक कटोरी लीजिए, उसमें गंगा जल डालिए, दो बूद शहद डालिए, एक चुटकी केसर डालिए, और एक टिकिया कपूर का डाल दीजिए, रिपीट करते हैं, कटोरी में गंगा जल, दो बूद शहद, कपूर की एक टिकिया, ठोड़ा सा केसर डाल दीए, घर के मध्यस्थान पे रख दीजिए, मिडल पे, बिलकुल मध्यस्थान पर, इसके बाद दो तुलसी की पत्तीस म डाल दीजिए और धीरे से कपूर निकाल करकि या जला दिछी, उखने के बाद, उखाने के बाद, थोड़ी दिर में, काम पूरा आपका 6, पुछ दे रहने दीजिए, इसके बाद इसे अपने पूरे घर में दूरवा से छिड़ग दीजी, और जो बचा हुआ जल है, उसे प्रति दिन घर की व्रद्ध महिला या बजुर्ग पुरुष कोई भी शनान के बाद इस उपाय को उगर करता है, तो घर में बरकत रहेगी, घर से कलेश दूर होगा, रोज अगर इस प्रकार के घरों से रहने वाला व्यक्ती महिला पुरुष कोई आ जाता है, तो भी आप यूट्यूब चैनल को हमारे जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो देखने के बाद सब्सक्राइब करने का एक डायरेक्ट एडवांटेज आपको ये मिलता है, कि जब भी हम कोई नया वीडियो डालेंगे, तो आपको ततकाल पता चल जाएगा, जैसे आज कल हम डेली एक यूट्यूब पर हमें अनुमद दीजेगा, खुश रहें, प्रशन रहें, नमस्कार, शिरादे